असली अमीर।
एक छोटे से गांव में रामू नामक एक गरीब किसान रहता था। उसके पास एक छोटी सी झोंपड़ी थी और उसके पास एक बर्तन भी था जिसमें वह अपने खेतों से थोड़ी बहुत फसल लाकर खुद को और अपनी मां को खिला पाता था। रामू का सपना था कि वह भी कभी अमीर बने, लेकिन उसके पास साधन।
एक दिन गांव में एक साधु बाबा आए। बाबा ने गांव वालों को बताया कि जो भी सच्चे दिल से उनकी बात सुनेगा, उसे अमीर बनने का मौका मिलेगा। रामू ने सोचा, शायद यह मेरा मौका है। उसने बाबा से पूछा, मुझे अमीर बनने का क्या तरीका है? साधु बाबा ने कहा, सच्चे दिल से एक काम करो। अपने पास जो भी है, उसे दूसरों के साथ बांटो और देखो क्या होता है। रामू ने सोचा कि उसके पास तो कुछ भी नहीं है, लेकिन उसने तय किया कि वह कोशिश करेगा। उसने अपने खेतों की फसल का आधा हिस्सा गांव के गरीबों और जरूरतमंदों को दे दिया। उसकी छोटी सी झोंपड़ी में जो कुछ भी था, उसे उसने सभी के साथ बांट दिया। सपने में भी उसने नहीं सोचा था कि उसकी इस सरलता का बड़ा असर होगा। धीरे धीरे गांव वालों ने उसकी मदद की और उसके खेतों की फसल को दुगना कर दिया। उसकी झोंपड़ी को एक छोटे से घर में बदल दिया। गांव वालों ने उसकी खेती में मदद की और रामू के पास अब बहुत सारी फसलें और संसाधन थे। कुछ सालों बाद रामू ने देखा कि उसकी जिंदगी बदल गई थी। अब वह सचमुच अमीर बन गया था, लेकिन उसने कभी भी यह नहीं सोचा था कि अमीर बनने का मतलब केवल पैसे और संपत्ति से नहीं, बल्कि दिल की समृद्धि से भी होता है। रामू ने समझा कि सच्चे अमीर वही होते हैं जो अपने दिल में दूसरों के लिए प्यार और सहायता रखते हैं। और इस तरह रामू ने साबित कर दिया कि असली अमीर वही है जो दिल से अमीर हो। सीख, जीवन में सच्ची समृद्धि और अमीर बनने का मतलब केवल भौतिक संपत्ति नहीं, बल्कि दिल की विशालता और दूसरों के साथ सच्चे प्यार और सहयोग में है।